हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल science world. आज के इस video में हम क्लास टेंथ का केमिस्ट्री का chapter number four carbon and its compound का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। और वो टॉपिक कौन सा है? Cleansing action of soap. साबुन कैसे, सोप के मॉलिक्यूल किस तरीके से, किस मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं, क्या प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से साबुन का इस्तेमाल करने की मदद से कपड़ों की सफाई हो पाती है। कपड़ों की धुलाई तो आपने होते हुए देखा होगा, बल्कि आपने खुद भी की होगी। इस पूरे मैकेनिज्म को समझने के लिए हमें सबसे पहले सोप मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर देखनी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस video को, सबसे पहले सोप मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर के साथ। Structure of soap molecules. देखिए, साबुन कई प्रकार के होते हैं। कुछ साबुन ऐसे होते हैं जो काफ़ी माइल्ड होते हैं, ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं, जिसको हम फेस के लिए इस्तेमाल करते हैं, बॉडी के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेकिन कपड़ों की धुलाई के लिए जो साबुन का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर आप डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल की भी जिक्र कर सकते हैं, उसमें भी प्रोसेस लगभग सेम ही चलता है, ठीक है। तो कपड़ों की धुलाई के लिए जो हम साबुन का इस्तेमाल करते हैं, तो उस साबुन के मॉलिक्यूल, उस सोप के मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर कैसी होती है, उसको समझ रहे हैं हम, ठीक है। अगर आप स्ट्रक्चर की बात करते हैं ना, तो सोप के मॉलिक्यूल के बेसिकली दो पार्ट होते हैं। First ionic part, second non ionic part. ये आयनिक पार्ट है, इसको अगर हम स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग देखते हैं, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखते हैं, तो यहां पर C O O N A, ठीक है, C O O N A और साइड चेन जो एक लॉन्ग चेन होती है, ठीक, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर क्या है, साइड चेन, और ये आयनिक पार्ट। ये जो साइड चेन है ना, इसको हम आर सिंबल से डिनोट करते हैं, ठीक है। और ये जो सी ओ ओ एन ए है, ये क्या है हमारे पास, आयनिक सेक्शन। तो अगर आप स्ट्रक्चर को दो पार्ट में बांटते हैं तो आपको क्या नाम लिखना होगा, ionic part, short ionic part होता है ना, ये आयनिक पार्ट है, और non ionic part, non ionic part, जिसको हम आर सिंबल से डिनोट कर रहे हैं। किसके जरिए, आर सिंबल के जरिए। तो सी ओ एन ए क्या होता है, एक शॉर्ट आयनिक पार्ट होता है, ठीक है। तो ये पूरी एक स्ट्रक्चर है किस चीज के लिए, सोप के मॉलिक्यूल के लिए, ठीक है। अब आपको एक खास चीज जो ध्यान रखनी है, या आपके ब्रेन में जो क्वेश्चन जनरेट हो रहा होगा कि भाई आर क्या है यहाँ पर, ये तो सिंबल लगा दिया हमने ना। बेसिकली यहाँ पर C H three हाइड्रोकार्बन कंपाउंड का यूज करना होता है, C H three, C H two, इस तरह से कितना भी हो सकता है नंबर, वो कोई फिक्स नहीं है। तो ये जनरल सिंबल है। आर का मतलब ये नहीं है कि भाई सी टू एच फाइव होगा, या आर का मतलब ऐसा भी नहीं है कि सी थ्री एच सेवन होगा, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हाइड्रोकार्बन स्ट्रक्चर ही आपको यहां पर देखने को मिलेगी। तो हर एक सोप, कोई भी सोप हो, हर एक सोप में जो आयनिक पार्ट है वो सेम रहता है, लेकिन जो डिफर करता है, जो डिफरेंस आता है हर एक सोप के अंदर, वो किस चीज का होगा? आर का। तो आर अलग अलग मिलेगा। हो सकता है किसी में सी फिफ्टीन आ रहा हो, हो सकता है किसी में सी सेवनटीन आ रहा हो। जैसे इसके लिए एग्जाम्पल भी होते हैं। अगर सोप के लिए एग्जाम्पल की बात करते हैं, सोडियम पाल्मिटेट, सोडियम स्टीरेट, फॉर्मूले की अगर बात करते हैं तो C fifteen S thirty one C O N A, ठीक है, ये सोप के लिए एक फॉर्मूला है जो सोप का आप एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं। ठीक, दूसरा फार्मूला एक आप यूज कर सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर C seventeen S thirty five C O O N A. अब आप नोटिस कीजिए, अब आप नोटिस करना, ये जो फॉर्मूला लिखा जा रहा है ना यहाँ पर, देखिए चेक कीजिए आप, C seventeen S thirty five C O O N A, C fifteen H thirty one C O O N A, sodium stearate और सोडियम पाल्मिटेट। तो अब इन दोनों में ये वाला जो सेक्शन है और इसमें ये वाला जो सेक्शन है, ये क्या है? आर, ठीक है। लेकिन ये वाला पार्ट तो सेम है ना। वही चीज मैं आपको बता रहा था कि भाई जो सोप मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर होती है ना, उसमें आयनिक पार्ट तो सेम चलता है, कोई भी आप एग्जांपल अगर लेते हैं, लेकिन जो डिफरेंस होता है वो किस चीज में मिलेगा आपको? आर की स्ट्रक्चर में। आर अलग अलग होता है। जैसे यहां पर एग्जांपल के तौर पर मैंने आपको बताया C seventeen S thirty five और यहां पर C fifteen S thirty one, clear? ठीक है। तो सोप मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर के बारे में जब आपको एक्सप्लेन करना होता है तो एक छोटा सा डायग्राम बनाएंगे, ये बताएंगे कि भाई सोप मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर को दो हिस्सों में बांटा जाता है, आयनिक पार्ट जो शॉर्ट होता है, नॉन आयनिक पार्ट जो काफी लेंदी हो सकता है, है ना। उसके लिए आप एक जनरल सिंबल इस्तेमाल करते हैं, वो है आर, कैपिटल लेटर में। आर के प्लेस पर कोई भी हाइड्रोकार्बन कंपाउंड हो सकता है, ठीक। वो सोप की स्ट्रक्चर बनाई जब जाती है उस पर डिपेंड करता है, या जो भी उसको डिजाइन कर रहा है, ठीक है। क्लियर हो गया। अब एक दूसरी खास चीज जो हमें मालूम होनी चाहिए, हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक, ये दो नाम हमें मालूम होने चाहिए। इनका मतलब क्या है और कैसे यहां पर ये नाम यूज किए जा सकते हैं। हाइड्रोफिलिक मतलब वाटर लविंग, हाइड्रोफोबिक मतलब वाटर हेटिंग, तो पानी से दूर रहने वाला और पानी की तरफ रहने वाला। तो जो जैसा होता है वो उसके साथ बॉन्ड बनाता है। सिंपल लाइन, टॉपिक की बात चल रही है। तो यहां पर जो आयनिक पार्ट है वो वाटर की तरफ रहता है और जो नॉन आयनिक पार्ट है वो किसकी तरफ रहेगा? वाटर से दूर रहेगा, मींस ऑयल की तरफ।
ठीक है, हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक। तो वाटर लविंग और वाटर हेटिंग, ये पानी की तरफ रहता है और ये पानी से दूर रहता है। ये सारी चीजें जो आपने अभी सुनी है ना Structure of Soap molecules के अंदर, ये सभी काम आने वाली हैं जब हम प्रोसेस समझेंगे cleansing action of soap, कैसे साबुन कपड़ों की सफाई में मदद करता है, कैसे कपड़ों की सफाई हो पाती है, कपड़े साफ हो जाते हैं, जो उन पे गंदगी लगी होती है, डर्ट होता है, वो हट जाता है, जो ऑयली पार्ट है वो हट जाता है। लेकिन कैसे, किस चीज की मदद से? Soap molecules की मदद से। पर ये कैसे, क्या प्रोसेस है इसका, उसको क्लियर करने के लिए आपको सबसे पहले Structure of Soap molecule मालूम होनी चाहिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अब पार्ट सेकंड आज के video का, और वो क्या है, cleansing action of soap. देखिए अब आती है बात मैकेनिज्म की। मैकेनिज्म क्या है, प्रोसेस क्या है, Soap molecule किस तरीके से कपड़ों की गंदगी जो कपड़ों पर लगी होती है उसको दूर कर पाते हैं। ठीक है, इसके लिए बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी डायग्राम्स की कुछ सीक्वेंस है, उसको हम देखते हैं और जिसके जरिए आप बहुत आसानी से इस पूरे प्रोसेस को समझ पाएंगे। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये कोई कंटेनर, इस कंटेनर में आपने ये वाटर फिल किया, ये कोई क्लोथ सरफेस लिख लेते हैं यहां पर क्लोथ्स। ठीक है, अब इस सरफेस के ऊपर ऑयल का कुछ मार्क हो रहा है, ठीक है, कोई डर्ट वगैरह लगी हुई है, कुछ गंदगी लगी हुई है कपड़ों की आ, सतह पर। ठीक है, ये आपने यहां पर ऐसे वाटर फिल कर दिया है। अब क्या है कि आपने इसमें कुछ Soap molecule को ऐड किया। Soap molecule की स्ट्रक्चर अभी हमने समझी भी है, ये कुछ ऐसे Soap molecule दिखाएंगे आप, छह सात बना दीजिएगा, थोड़ा सा डायग्राम अच्छा भी लगना चाहिए, है ना, इस तरह से। ये यहाँ पर ऐसे वाटर मॉलिक्यूल्स दिखाएंगे आप, पानी जो है भरा हुआ है, भाई बिना पानी के तो कपड़े साफ नहीं होने वाले हैं ना। ठीक है, तो ये कंटेनर हो गया हमारा, क्लोथ सरफेस है, क्लोथ सरफेस पर कुछ मार्क हो रहा है, कुछ गंदगी लगी हुई है, कुछ ऑयल का निशान लगा हुआ है और आपने Soap molecule को ऐड कर दिया है। लेवल बाद में कर लेंगे इसको। अब नेक्स्ट स्टेप, अब फिर से एक कंटेनर बनाना है, एक और कंटेनर बना लेना आप साथ में, तीन स्टेप में ये काम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, जो हम कपड़ों की सफाई का प्रोसेस समझने वाले हैं ना। ये ऐसे वाटर फिल है, ठीक, ये क्लोथ सरफेस, ये क्लोथ सरफेस है, नाम लिख लेना आप इसमें, है ना। और ये ऑयल का कुछ मार्क था। अब देखिए वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ पर ऐसे, ये दिखा देना आप। अब ये जो मॉलिक्यूल्स थे ना हमारे पास फर्स्ट वाले डायग्राम में, ये नंबर फर्स्ट स्ट्रक्चर है, ये नंबर सेकंड और ये नंबर थर्ड। ठीक है, यहां पर आप ऐसे एरो डाल देंगे, पता चल जाएगा कि भाई इससे ये स्टेज, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, है ना। तो कपड़े की सरफेस पर जो ऑयल का मार्क था, जो गंदगी लगी हुई थी, तो उस ऑयल के तरफ आ रहे हैं सोप के मॉलिक्यूल जो आपने ऐड किए थे, है ना। यहां पर मैंने छह मॉलिक्यूल दिखाए हैं, है ना। तो अब ये जो मॉलिक्यूल हैं, आपको मालूम है, अभी हमने समझा कुछ ही मिनट पहले कि भाई जो सोप के मॉलिक्यूल होते हैं उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है। मैंने आपको बताया उसमें दो पार्ट होते हैं, एक तो आयनिक सेक्शन होता है शॉर्ट और एक नॉन आयनिक पार्ट होता है लॉन्ग, हाइड्रोकार्बन की जो चेन होती है जिसको हम आर सिंबल से डिनोट कर रहे थे। ठीक है, तो ये जो ऐसे जिगजैग पैटर्न में लाइन है ये क्या है, नॉन आयनिक पार्ट। और नॉन आयनिक पार्ट अपने जैसे के साथ बॉन्ड बनाता है, मतलब वाटर से तो दूर रहता है क्योंकि ये हाइड्रोफोबिक होता है नेचर में, तो किसकी तरफ जाएगा, ऑयल की तरफ जाता है। तो ये सारे सोप मॉलिक्यूल की जो टेल वाला पार्ट है उसको हम क्या बनाएंगे, क्या करेंगे, ऑयल की तरफ अट्रैक्ट करा देंगे, है ना, इस डायग्राम के अंदर। तो आप इस तरीके से फोर फाइव सिक्स इस तरीके से आपको डायग्राम कवर करना है ये। तो जितने भी सोप मॉलिक्यूल हैं उन सभी सोप मॉलिक्यूल का टेल वाला पार्ट जो ऑयल होता है उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है। ठीक है, और जो सर्कल वाला पार्ट है, मतलब जो आयनिक वाला हिस्सा होता है, आयनिक वाले हिस्से को आप वाटर की तरफ रखेंगे। इसीलिए मैंने आपको सोप मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर में बताया था कि भाई आयनिक पार्ट अपने जैसे के साथ बॉन्ड बनाता है, मतलब वाटर की तरफ, इसलिए हम उसे क्या बोलते हैं, वाटर लविंग, हाइड्रोफिलिक। और नॉन आयनिक पार्ट को क्या बोलते हैं, water hating, hydrophobic in nature, उसकी प्रकृति जो है उसके हिसाब से। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होने वाला है, जब हम कपड़ों की धुलाई करते हैं, जैसे आपने मशीन में देखा होगा, वॉशिंग मशीन में क्या होता है कि रोटर जो होता है ना वॉशिंग मशीन का, वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन दिखाता है, जिसकी वजह से एक फ्रिक्शन होता है, और फ्रिक्शन के दौरान सोप के मॉलिक्यूल का जो आयनिक पार्ट था वो वाटर से बॉन्ड बना लेता है, और आयनिक कंपाउंड की लिस्ट में जो बॉन्ड बनता है आयनिक बॉन्ड, वो बड़ा स्ट्रांग होता है इन कंपैरिजन कोवेलेंट बॉन्ड के।
ठीक है, ये भी बात आपको याद रखनी है, आयनिक बॉन्ड स्ट्रांग होता है, कोवेलेंट बॉन्ड वीक होता है। ठीक है, तो कोवेलेंट बॉन्ड अच्छे से बॉन्ड अब बना चुका है किसके साथ, ऑयल के साथ। आयनिक पार्ट है वो वाटर से बॉन्ड बना लेता है, और जो नॉन आयनिक पार्ट है Soap molecule का वो क्लोथ पर जो डर्ट है, जो ऑयली सेक्शन है, उसके साथ बॉन्ड बना लेता है। और फ्रिक्शन के दौरान क्या होता है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज जो पैटर्न आप देखते हैं मशीन में, वॉशिंग मशीन में कपड़ों की धुलाई के दौरान, तो उस दौरान क्या होगा, ऑयल कपड़े की सरफेस से हट जाता है और उस वाटर में एंटर कर जाता है, तो कपड़े की सरफेस क्लीन हो जाती है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम यही चीज दिखाने वाले हैं। जो तीसरा डायग्राम है उसमें आप क्या करेंगे, क्लोज सरफेस दिखाएंगे। सारे के सारे जो Soap molecules थे वो ऑयल को कपड़े की सरफेस से हटा चुके हैं और चारों तरफ से उसको घेर लेते हैं, और जो फाइनल स्ट्रक्चर बनती है उसको हम क्या बोलते हैं, मिसल। तो मिसल क्या है, एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसी स्थिति cleansing action of soap के दौरान, एक ऐसी कंडीशन जिसमें सोप के मॉलिक्यूल का जो टेल पार्ट होता है वो ऑयल के साथ बॉन्ड बना लेता है, और ये जो स्फेरिकल स्ट्रक्चर बनती है इसी को हम micelle formation कहते हैं। अब देखिए इसे आप डायग्रामेटिक, ये क्लोथ सरफेस, ठीक है, और यहां पर ये ऑयल पार्ट, और इस तरीके से है ना ये Soap molecule ने ऑयल पार्ट को कपड़े की सरफेस से हटा लिया है, और जो आयनिक बॉन्ड होता है वो तो स्ट्रांग होता है, तो वाटर में आप देखते हैं कि जैसे स्टार्टिंग पानी काफ़ी क्लीन था और लास्ट में पानी काफ़ी गंदा सा हो जाता है, क्योंकि उस डर्ट को वो कपड़े की सरफेस से हटाकर वाटर में ला चुका है। कौन, Soap molecule. और यही जो स्ट्रक्चर बन रही है ना, ये स्फेरिकल जो स्ट्रक्चर है, इसी को बोलते हैं हम micelle formation. क्लियर? तो कपड़े की सरफेस बिल्कुल साफ हो चुकी है, कपड़े बिल्कुल धुल चुके हैं, साफ हो गए हैं, और बस यही हमारा टारगेट था। तो आज की video में हमने Soap molecule के द्वारा जो कपड़ों की सफाई होती है, या आप ऐसा कह सकते हैं जो हम साबुन से कपड़ों की सफाई करते हैं, डिटर्जेंट के द्वारा कपड़ों की सफाई करते हैं, उसके पीछे की साइंस को हमने क्लियर किया। कैसे? सबसे पहले हमने Soap molecule के स्ट्रक्चर को समझा कि भाई उसमें आयनिक पार्ट क्या होता है और नॉन आयनिक पार्ट क्या होता है। जो Soap molecule का नॉन आयनिक पार्ट होता है वो किसके साथ बॉन्ड बनाता है, ऑयल के साथ, ठीक है, क्योंकि ये कोवेलेंट होता है नेचर में, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है इनके बीच। और जो Soap molecule का आयनिक पार्ट होता है, शॉर्ट आयनिक पार्ट होता है, वो आयनिक बॉन्डिंग के बेसिस पर वाटर के साथ बॉन्ड बनाता है, जो काफी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। क्लियर? तो ये तो सब हमने समझा Soap molecule में, और हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक को भी क्लियर किया। नेक्स्ट स्टेप, आज की video में हमने फिर क्लिनजिंग एक्शन का मैकेनिज्म समझा। इसका मतलब क्या था कि भाई कैसे सोप के मॉलिक्यूल या डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल कपड़ों की सफाई करते हैं, उसके पीछे की साइंस क्या है, उसको बेसिकली हमने क्लियर किया। ठीक है, बाकी आपको डायग्राम में थोड़ा लेबलिंग भी कर देनी होती है। जैसे यहां पर आप इसको Soap molecule डाल दीजिए, तो आई थिंक आपको डाउट तो सब क्लियर हो गया होगा और इसको आप नाम डाल दीजिए मिसेल। ठीक है, तो शुरू से video को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको video बहुत पसंद आती है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।